बाबा जटा संकर की स्पावन नगरी और भगवान परशुराम के पिता जब्दंग निर्शी की तपो भूमी को पढ़नाम करते वे मैं आप सब का हिर्दे से अईवादन करता हूँ भायों बैनों मैं उत्तर प्रदेश की धर्टी से आया हूँ उत्तर प्रदेश को मर्यादा प्रसुत्ता भगवान सभी राम लेलाधारी भगवान स्री क्वेश्न और भगवान सिव का अस्तरिवाद प्राप्त है मा गंगा और यमना दोनों के अस्तरिवाद के साथी उनका संगम भी उत्तर प्रदेश में ही है उत्तर प्रदेश और मध्यप्रदेश भारत के महत्तुकून राज्यों में से दो महत्तुकून राज्ये हैं और उत्तर प्रदेश और मध्यप्रदेश आपस में सांजी विरासत संस्कृति और परंपरा के साथ भी ऐसे जुड़े हैं जैसी एक आत्मा और दो सरीर के रूप में कारे कर रहे हूं वायो बैनों आज मुझे सुजानपुर में आकर के आप सबसे इस चुनावी सभा के माध्यम से ही सही संबाद का उसर प्राप्त हुआ मैं बारती जनता पार्टी के पदाधिकारियों का यहां के लोग प्रिय प्रत्यासी का फिर्दे से धन्यवाद करता हूं वायो बैनों हम सब की पीड़ी सौभा के साली है हमारी पीड़ी सौभा के साली इसलिए है क्योंकि हम बदलते वे भारत को अपनी आँखों से देख रहे है एक नए भारत का दर्सन कर रहे है जो भारत आत्म निर्वर्क ताकियो और अग्रसर हो रहा है जो एक समर्थ भारत है एक ससक्ट भारत है जो भारत दुनिया के सामने हाथ नहीं पहलाता है बलकि दुनिया में जहां कहीं अभाव है अराज़कता है अविवस्ता है वहां हाथ पकड़कर कि उसी चन्न सिखाता है ऐसा भारत प्रधानमंत्री मोदी जी के नित्रुत्तों में पिछले नौ साड़े नौ वर्सों के अंदर बना है एक अथा भारत जिसके प्रति दुनिया का विश्वस मुझबूत हुआ है एक अशाभारत जो केवल दुनिया का हाथ पकड़ता ही नहीं है बन कि अगर कोई दुनिया में भारत को आंखें दिखाता है तोसकी आंखों को भी दूश्च करने का काम करता है एक ऐसा भारत जो संकट के समय दुनिया के लिए एक आसा है दुनिया की मानों ताकि कुछ आकांसाओं की पूर्थी का मादा रखता है और एक ऐसा भारत जिसने उत्तर से तक्सिन तक पूरब से पसिन तक संपूर्ण भारत के 142 करोड़ लोगों को एक परिवार के रूप में मान करके सबका साथ और सबके दिकास की भावना के साथ उसको जोड़ने का कारे किया है वैयो बेनो आज भारत बदला है यह बदलता हुआ भारत का निशान है कासी में कासी तिस्वनात धाम में आप जाएए एक नई कासी के दर्सन उत्तर रदेश में आपको होंगे उत्रा खंड में केदारनात धाम में जाएंगे बबा केदार पुरी की नई धाम की नई पुरी की दर्सन आपको वहाँ पे होंगे महा काल के महा लोक में आएंगे तो यहाँ पे महा काल का यह महा लोक हम सब को एक नई अन्भूती कराता है बावा सोमनात के धाम में आप गुजरात में जाईए आपको एक नई अन्भूती कराता है और पांसो वर्सों कंतजार समाप्त करके अयोध्या पूरी भी तो तैयार हो गई है वायोगैनों मैं अपसे पूछना चाहता हूं मैं अपसे पूछना चाहता हूं अयोध्या में रामजन भूमी के मंदिर विवात का समाधान हुआ आज मंदिर का निर्वान भी हो रहा है और 22 जनवरी 2024 को प्रदान मंत्री मोधी जी के करकमनों से राम लाव अपने मंदिर में दिराजमान भी होंगे यह जो तीनों प्रकार के कारिक्रम है आपने से भी और आपकी पूर्वजों नहीं भी अयोध्या के राम मंदिर के लिए संघर्ष किया था इससे बड़ा स्वाबा के और क्या हो सकता है कि जिसके लिए हमारे पूर्वज बल्दान हुए थे जिसके लिए उन्हाने संघर्ष किया था जिसके लिए उन्हाने साधना की थी जो उनकी मनोकामना थी हम अपनी आखों से भौतिक आखों से आज उस कारे को मूर्त रूप होते वे देख रहे हैं इसलिए मैंने का हम सौभा के साधी है हमारी पीड़ी सौभा के साधी है लेकिन वाइव बेनों मैं आपसे पूछना चाहता हूँ योठ्या मैं राम मंदिर का काम क्या क्या कॉंग्रेश कर पाती है कॉंग्रेश तो चाती ही नहीं थी क्योंकि कॉंग्रेश का नाम ही समस्या है कॉंग्रेस साथी नहीं ती समस्या का समाधान हो कॉंग्रेस ने तो कह दिया था कि नहीं कोई प्रिवर्तन नहीं होना चाहिए और तो राम भक्तों ने का कि गुलामी की धांचे को हटा देंगे नर रहेगा पांस नहीं बजेगी पांस हुई कि वाई कन्यों के अकॉंग्रेस देश को का Olumous को का देश को समस्या छाई गंकड्र और थायों कॉंगरेस ने एक आतंग ना सहत्या दी रोकत की समस्या दी गुद कि उसने नखसवाज्बाद की समश्या दी भ्रस्ताचार के कारण देश की चबी को धुमिल किया देश के अंदर सोशन और भ्रस्ताचार के लिए कॉंग्रेस के काले ख्यास को आने वाई प्रीड जब देखेगी पड़ेगी वा यो के लो कॉंग्रेस को छूने की बात तो दूर गोड़ देने की बात तो दूर इसमें हमारे इध्यास को हर पकपक पर कलंकित करने का कारे किया हो उसे अप्मानित करने का कारे किया हो इध्यास में किस प्रकार के पन्ने पढ़ाए जाते थे इध्यास में पढ़ाया जाता था कॉंग्रेस के समय का इध्यास अग्वर महान है यानि महाना प्रताब को ये महान नहीं मानते थे अग्वर को महान मानते थे एक कॉंग्रेश्यों का इठ्यास है और भाजपा कहती है कि महाना प्रताब और छत्रपती सिवाजी महाराज महान है अंतर स्मस्त है एक और गुलामी की निगाओं से पुरे देश को देखने वाली कॉंग्रेस देश को पुना गुलामी की और धकेलने का कुछ हित प्रयास कर रही थी दोसरे तरह अपने रास्ते स्वाविमान और सम्मान के लिए जाने जाने वाली भारतिये जन्ता पाल्टी जो राम और कृष्णी की परंपरा पर भी संदावा रखती है माना प्रताव और छत्रपती शिवाजी महराज की परंपरा पर भी गौरव के अन्भूती करती है राजा भोच की परंपरा पर भी गौरव के अन्भूती करके आगे बढ़ने का कारे करती है यह है भारतिये जन्ता पाल्टी भायो बेनों कॉंग्रेस ने तो राम और कृष यह हुए ही नहीं यानि उनके लिए भारत का इख्यास केवल पंडित जवाला नेरू से प्रारम होता है और उनके लिए और सबसे पवित्र ग्रम्ठ वही माना जाता है कि वे अपने को आज भी एक्सिडेंटल कहते हैं कि एक्सिडेंट हुआ कॉंग्रेसी पैदा हो गए कि यानि देश का स्थित्व है राम और कृष्ण थे वे मानने को तैयारी नहीं लेकिन हमने माना लेकिन मानने के लिए सर्क थी डविनिंजन की सरकार रहनी चाहिए मोधी जी का सानित्यार उनका श्रिवाद उनका मार्ग दर्सन उत्तर्व देश की जनता ने अंगडाई ली जाती मात मजभ छेत्र भासासियों पर उठी अंगडाई ली बारतिय जनता पार्टी की सरकार उत्तर्व देश में आए पांसो वर्सों का विवाद का समाधान हो गया अयोध्या में राम मंदिर के निर्मान का मार्ग प्रस्त हो गया और अब तो 22 जनवरी को 22 जनवरी को राम लिला अपने स्वयम के भब्य मंदिर में बिराजमान हो जाएंगे हर भारतवासी दुनिया में जाना कहीं रह रहा होगा हर सनातन धर्मावलंबी गौरव के साथ कह पाएगा कि राम लिला हम आए हैं और मंदिर में आपको बिराजमान देखते देख करके गौरव के नभूति कर रहे हैं वह यह बेना और यहां हर भारतवासी के लिए गौरव के नभूति वाला दिन होना चाहिए मद्यप्रदेश में पिशले 20 वर्सों में जितना परिवर्टन किया है एक उत्तर भारत के उत्तर प्रदेश और मद्यप्रदेश राजस्तान भिहार जैसे राज्यों की से विमारू राज्य आला जाते फैकास की प्रकति में पीछे बहुत पीछे चूट गए थे कि मैं धञ्यवाद दूंगा यहां के लोगप्रिय मुक्य मंत्री सी श्राश् bio जिंके नेत्र अमें बिद्ध भीमारों प्रदेश से उबरां है बिमारूपन के कलंक से मद्यप्रदेश उबरा है उत्तर प्रदेश वियाद बिमारूप राज्य से उबर उबर चुका है बिहार अभी उसी बिमारी की चपित में है और राजस्तान भी उसी बिमारी की चपित में बायो बेनो उत्तरप्रदेश और मत्यप्रदेश में भाजपा की सरकार है और मोदी जी का मार्ग दर्सन है दिमारू पन का छप ठपा दूर हटा अब विक्सित और अग्रणी राज्जियों में उत्तरप्रदेश और मत्यप्रदेश आ चुके हैं और इसी लिए हम कहने के लिए आये हैं इसके लिए प्रियास करना पड़ा। मैंनद प्रदेश में सासं की योजना को फर विक्ति तक तोचाने के लिए जिस इमानदारी के साथ कारे हुआ। विराषत को सम्मानेट करने गौड़व के अनुबूति कराने किले कारे जिस तच्थ पडिता के साथ हुआ बद्यप्रदेश में किरशी के जिस प्रकार की कारियोस्ना अंटेश के अंदर सबसे अधिक विकास की दरवाली किर्शी के लिए मद्यप्रदेश को स्तापित करने के लिए शिवराज सिंचोहन ने जो कारे किया वायोगेनो वाविलंदनी है और उसके कारण विकास की दर में मद्यप्रदेश की तेजी के साथ आगे बढ़ा ने ने प्रियोग ने ने कारे करम ने तरीके से आगे बढ़ाने का प्रियास और उस ने तरीके से आगे बढ़ाने की इस प्रियास की ही स्रिंखला है कि आज मद्यप्रदेश भी अपने को कह सकता है कि हाँ हम भी भारत के विकास में अपना योगदान दे रहे हैं एक भारत स्रेश्ट भारत के भी हम भी पार्ट हैं आज मद्यप्रदेश भी इस बात को कह सकता है और इसलिए भाईो बेनो आज मैं आप सबसे पील करने के लिए आया हूँ विकास के लिए सरकार में स्थिर्ता राज्य में और केंडर में एक समान विचार धारा की एक पार्टी की सरकार होगी तो विकास कई गुना बढ़ेगी कई गुना बढ़ेगी याद रखना कॉंग्र एजेंडा होता जो तत्वन वर्सों तक सासन के थे गरीब को मकान मिल गए होते गरीब को सोचाले मिल गए होते गरीब के घर में भी बिजली जल लई होती गरीब को भी आंसू पोंचने के लिए उजला योसना के कनेक्शन मिल गए होते गरीब को भी पांच लाख रुपे क कि आयुस्तमान भारत की स्वास्ते बीमा का कबर मिल गया होता गरीब कॉंग्रेस के समय भूकों नहीं मरता वह यो बेनो मोधी जी के प्रत्यामाबारी है कोरोना काल खंड में जब अपने अपनोंने भी साथ छोड़ दिया तब 80 करूर लोकों को नोने फिरी में रासन देने क का काम किया जब दुनिया असमंजस में थी तह मोधी जी वैक्सीन बनाने के लिए कारे कर रहे थी और दुनिया की सबसे दो अच्छी वैक्सीन भारत में बनाई पहली बार भारत में बनी अ एक्सन थ्रीपव्चार की मैं राजन भिरन पोसर बת्था ये भी मोधी जी चाइए अभाटग दिया अधिन जमिनी धरातल पर उसको संथे यूतथ अद्वायो ज़ों पर контifs twa की सरकारीं थी वहां को अराज़पा की सिंथत्तितिक पापिवरस्ता कि फ़िए कि असमंजस किस्तिती और इसलिए जो संकट में आपका साथी वही आपका साथी है कि नए प्रयोग हो रहे आपने पिशली बार यहां पर इंदर शिंग परमार जी को अपना विधायक चुना सिक्सा मंत्री के रूप में सियम राइस इस्कूल की नई परिकल्पना को सिक्सा के छेतर में प्यापक सुदारो याद रखना सिक्सा है तो संस्कार है और संस्कार है तो संब्रिधी अपने आप आएगी भायो बेनों विकास का अधार स्तंब है शिक्सा आत्म निर्भरता की आधार सिला है शिक्सा और शिक्सा के लिए सियम राइज स्कूल की नई शुरुआद इसी सुजानपूर विधानसवाद छेतर से मद्ध्रदेश के लिए प्रारम पूई एक मॉडल विध्याले की रू रूप में स्थापित करने के उनके इसकारिक्रम को सच्मुच अभिनंदन करना चाहिए और इसलिए आज मैं आप से कहने के लिए आया हूं वायो बेनों कि इस चुनावी समर्व में बहुत अस्वस्त हो चुका है एक तरफ राम भक्त हैं दोसी तरफ राम विरोधी है एक शिक्सा का अलग जगाने वाले राश्ट भक्त हैं और युवाओं के जीवन को जल में घोस्यक्यों अग्रसर करने वाले उसकी उर्च और प्रतिभा को राश्ट की संब्रदी में लगाने वाले राश्ट भक्त हैं दोसरी तरफ सराब परोस करके युवाओं को गरबादी क इतकादारियों धकेंवने वाले सराव माफिया भी चुनाओं में आ गए है और अस्तरा माफिया भी अब चुनाओं में आ रहे हैं कि अब देखो और वह बैंनो इसके माफियाओं की हिमत तो दोखो ना कि चुनाओं वी लड़ने का कारे कर रहे हैं यानि युवाओं की पीड़ी को परिवारों को भी बर्बाद करेंगे और फिर चुनो चाती चोड़ी करके चुनो लड़ने के लिए भी आएंगे भायो बेनो आपको तै करना है सिक्सा और संसकार चाहिए या फिर सराप और उससे बर्बादी चाहिए परिवारों चाहिए इंफरस्टक्चर के लिए बड़े-बड़े हाई वे बने इयरपोर्ट बने वाटर वे हो इन सब के लिए हमें एक स्टेडियम बने इसके लिए तो हम समर्थन करें लेकिन सराब परोसने वाले माफ्याओं को कते ही आप समर्थन न करें कते ही वाली पीडी फिर कभी छोड़ेगी नहीं माफ नहीं करेंगी और इसलिए वायोवे नो मैं दिपावली के पहले आपके पास आयों कहने के लिए कि दिपावली में सब प्रकार की बुराईयों को त्यागने का उसर होता है इस सब पुराईयों को 17 नौंबर को वोटिंग होनी है और 11 को अयोध्या का दिपावली का भब्याईजन होना है तो 11 को अयोध्या की दिपावली के साथ ही भग्वान राम का नाम ले करके एक साथ आप तैय कर देंगे कि हमें कोई सराब माथिया नहीं चाहिए गलत मा गलत ब्यक्ति नहीं चाहिए कोई अपराधी कोई माथिया किसी भी प्रकार से हम उसको स्विकार नहीं करेंगे या हमें तैय करना है और इसलिए भाईयों बेलों मैं आप सब से अपील करने के लिए आया हूँ मद्यप्रदेश में फिर से भारती जंता पार्टी की सरकार चाहिए बोधी जी के में तुने कैसी सरकार चाहिए याद रखना मद्यप्रदेश में डवलिंचन की जो भारती जंता पार्टी की सरकार है इस सरकार में गुंडे, अप्रादी, माफ्या, आतंगबादी, उग्रवादी, नक्सलबादी ये सभी तरस्त हैं, परिशान होंगे, भागेंगे और चुनाओ के समय सभी एक जुठ होकर के फिर कारे करने का प्रियास करेंगे और हमारा प्रियास होना चीए कि डवल इंजन की सरकार फिर से आये, डवल इंजन की सरकार का क्या पेलडाम होगा और कैसे डवल इंजन सरकार ने अपने कारेक्रमों को आगे वढ़ाया है वायोवेनो चत्रपती सिवाजी महराज के सौर और प्लाकर्म के बारे में एक बार महा कभी भूसर ने कुछ पंक्तियां दिखी थी उन्होंने कहा था दावा दुरुम दंड पर चीता मिर्ग जुंड पर भूसर बितुंड पर जैसे मिर्ग राज है तेज तम अंस पर काना जिमिकम सिवर त्या मलिच वंस पर सेर सिवराज है और मैं आप सबको आखवान करने के लिए आया हूँ यानि इसका अर्थ है जिस प्रकार पेड़ों के तनों पर दावा नल हीरनों के जुंड पर चीता हाती पर सेर अंधेरे पर प्रकास की एक किरण कंस पर कृष्ण भारी है उसी प्रकार मलिच वंस पर जिवराज सेर के समान भारी है और इसलिए भाईयों मैं आप सब कावान करने के लिए आया हूँ कांग्रेस का 55 वर्स का कारिकाल अगर एक और आप रख लेंगे और शिवराज जी के 20 वर्स के कारिकाल का आप रख लेंगे तो शिवराज सिंग चौहान जी के ने तृत्व की भारतिय जनता पार्टी सरकार का कारिकाल मत्यप्रदेश में उसे कई भारी दिखाई देगा और उस भारी जिसने मत्यप्रदेश को एक पैचान दी है उस पैचान के लिए एक बार फिर से डवल इंजन की सरकार मत्यप्रदेश में लाने के लिए आज मैं आपके पास आया हो कि भारतिय जनता पार्टी ने लोग प्रिय प्रत्यासी के रूप में यहां के सिक्सा मंत्री सिंदर सिंग परमार जी को फिर से अपना प्रत्यासी बना के आपके बीच में उता रहा है परमार जी को अपना असरी बात देंगे सभी लोग सहमत हैं सभी लोग सहमत हैं तो दोनो हात लाकर के मेरे साथ बोलेंके दोनो हात लाकर के बोलेंगे भारत माता की भारत माता की